नेक्स्ट क्वेस्टन है यह आपके CBSE 2020 में आ चुका है वार्ण मार्क्स में क्वेस्टन है दो वैल्य ओपी फॉर विक्स दपॉइंट दिस दिस और दिस और को लिनियर ठीक है पहली बात तो कोली नीर क्या मतलब है को मिलेगा अगर अगर फ्रिकोडिनेट्स गीवें और हम फिर उसको जीडू करेंगा यानि कहीं एक equation बनेगा P containing term जिसको आप solve करोगे और आपका P मिलेगा ठीक है अब area of triangle क्या होता है मैंने कई बार बता है मैं फिर से बता रहा हूं बच्चे confused होते हैं बूल जाते हैं देखो इसका एक technique है पहले बार तो 1 by 2 लगाना नहीं भूलेंगे अगर triangle हमाणा A, B, C है A हमाणा X1, Y1 B हमाणा X2, Y2 C हमाणा X3, Y3 है ठीक है आपसे area of triangle पूछा जाना है तो ध्यान को इसमें आप X1, X2, X3 पहले प्लेस कर दीजिए X1, X2 और X3 हमने प्लेस कर दीए ठीक है अब ज्यान दो एक circle यहाँ ड्रॉआ कर दो 1, 2, 3 और यहाँ bracket लगा दो फिर प्लस फिर यहाँ bracket लगा दो फिर प्लस और फिर यहाँ bracket और फाइनली हम इसको बंद कर देते हैं यह थोड़ा ऊपर लिखा गये है ठीक है अब देखो यह जो bracket है इसमें Y containing term हम लेंगे ठीक है यह अगर X1 है यहाँ पे तो क्या हो जाएग यहाँ से है control और यहाँ से है control जाएगा अगर X1 है यानि यहाँ पे Y2-Y3, 2 से 3, Y2-Y3, right? जब हमारा control 2 पे होगा, X2, means 2 पे control है, यानि Y3-Y1 Y3-Y1, अब हमारा control X3 पे है, यानि Y1-Y2 क्या होता है, बच्चे इसको learn करने कोशिश करते हैं, और कहीं X1 हो जाता है, कहीं Y1 हो जाता है, confused होके गलत करके आ जाते हैं, ठीक है? और square unit, finally हम इसमें square unit लगा जाते हैं, अब देखो, आपके case में ABC given है? आप इसको X1-Y1 एजिम करना हो, या आपका X2-Y2 है, या आपका X3-Y3 है, आप इसको question paper पर लिख दीजिए है, कहीं side में लिख लिख लिजिए है, ठीक है, अब देखो, area of triangle equals zero for collinear, collinear के लिए क्लिए होता है, area of triangle zero होता है, हमारे area of triangle का formula हमने लिखा है, ठीक है, यापके 1 by 2, X1, हमारे X1 क्या है, 3, Y2-Y3, Y2 हमारे क्या है आपके, P, Y3 क्या हमारे, minus 5, तो आप दिखाण दो, P, minus, minus 5, X2, X2 हमारे क्या है, 5 है, Y3-Y1, Y3 हमारे क्या है, minus 5, minus, Y1 क्या है, 1, plus, X3, X3 क्या है आपका, 7, इसके बदद Y1-Y2, Y1 हमारे है, 1, minus P, Y2 हमारे P है, bracket बंद, equals 0, ठीक है, अब यह half, नीचे डिवाइगर जाएगा, 0 खतम, हम half अटा देते हैं, फिर इसको simplify रहते हैं, यह होगे 3, और P, plus 5, plus 5, यह होगे आपका, minus 6, calculation के देहां रखते है, plus 7, minus 7, P, equals 0, हमने bracket खोल दिया या पर, ठीक है, यह होगे आपका, 3P, plus 15, minus 30, plus 7, minus 7, P, equals 0, अब आप, लाइक टर्ड को एक साद रखें, तो 3P, minus 7P, plus, अब यह क्या हो जाएगा, 50, plus 7, 22, minus 30, यह हो जाएगा, minus 8, अब यह क्या हो जाएगा, minus 4P, कही कोई मिस्टेक तो नहीं हो रहा है, ठीक लग रहा है, ठीक है, minus 8, equals 0, ठीक है, यह क्या हो जाएगा, minus 4P, equals 8, तो P, क्या हो जाएगा, 8, upon minus 4, तो यह हो जाएगा, पी आपका अगे, minus 2, right, clear, अब क्या करना है, लाइक करना है, सबस्क्राइब करना है, और सेर करना है,